Hello guys, welcome back to our youtube channel and today we are going to do the third video of our series process chart. ठीक है, यहाँ पे नेक्स्ट स्टेज जब हम लोगों को मेंशन करनी हो तब हम लोग क्या करेंगे, जो जो वोकेबलरीज का यूज़ होगा उनके बारे में हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो ये बताओ, इतना फास्ट भी नहीं बोलते, इतना फास्ट कब बोलता हूँ मैं यार, है ना। क्या है कि देखो, अगर आप लोगों को किसी वीडियो में लगे ना कि this video is going to be little fast, then go to the YouTube settings. वहाँ पे क्या होता है कि स्पीड होती है 1.5, 1.25, तो वहाँ पे एक स्पीड छोटी वाली भी होती है कि जिसमें हम लोग वीडियो की स्पीड को कम कर सकते हैं, 1 के ऊपर वाली, है ना। तो अब नीचे वाली ऊपर वाली जो भी है, just go there and tap on those settings so you can have the video speed according to you. If you seems it's, it's slow, then go to and keep it fast. If you think it's fast, then go to settings and keep it slow. This is a very simple thing, but still I would try to be very much normal. हम लोग क्या करेंगे, नॉर्मल होने की कोशिश करेंगे। हाँ, कभी-कभी पता क्या होता है, लगता है कि वीडियो को थोड़ा जल्दी जल्दी बाइंड अप करने के चक्कर में हो जाता है कि हाँ थोड़ा तेज भी हो सकता है, and sorry for that, but ये जो शोर शराबा हुआ इसके लिए भी सॉरी। नेक्स्ट देख लो, हम लोग करेंगे नेक्स्ट स्टेजेस के बारे में डिस्कस। अभी देखो, अभी आप लोगों को क्या बताऊंगा कि जो हम लोगों ने पहले करा था ना टू वाला, यहाँ पे यूज़ होगा। और जिन लोगों ने अभी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी जाके देख लो भाई, हम लोगों ने purpose of tools and purpose of stages and purpose of machines के बारे में डिस्कस करा था बहुत अच्छे से। देखो फॉलोइंग स्टेज में हम लोगों ने पहले पहले वीडियो में तब भी बोला था मैंने कि ये वोकेबलरीज याद करके रखो, तो ये वोकेबलरीज उसी के बारे में। इन द फॉलोइंग स्टेज, आने वाली स्टेज में, in the stage that follow या फॉलोइंग दिस, उससे आगे वाली stage, in that stage that follows, भाई ये स्टेज जिसमें वो चीज़ फॉलो होती है, मतलब आगे वाली चीज़ हो गया। दिस इज फॉलोड बाय, भाई फॉलोड बाय का मतलब ये उसके पीछे पीछे रहेगी। फॉर एग्जांपल फर्स्ट स्टेज है, सेकंड स्टेज है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, second stage is followed by first stage, second stage is followed by first stage. This is also an example and they are use to mention that next stage in any purpose. So इनका आप लोगों को यूज करना है, दीज आर द मेंशनड। पहले पहले देख लो, वही सेम टू सेम हम लोग क्या करेंगे, प्रोसेस रखेंगे ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, देख लो इन द फॉलोइंग स्टेज अगर हमने मेंशन करना हो तो in second step rinsing is done in a cold water. Cold water में हम लोगों ने रिंसिंग कर दी, डन हो गया, ठीक है। इन द फॉलोइंग स्टेज, आगे आने वाली स्टेज में हम इसको क्या बोल सकते थे, हम इसको थर्ड स्टेज भी तो बोल सकते थे, ठीक है, या फिर हम लोग बोल सकते थे कि इन द थर्ड स्टेज, लेकिन नहीं बोला ना, हमने क्या बोला कि सेकंड स्टेज तो हमने मेंशन कर दिया, in the following stage that automatically क्या हो गया, थर्ड हो गया। The solution is smashed To segregate the solution. भाई जो सोल्यूशन वहाँ से निकल के आया था कोल्ड वाटर में से, ठीक है, उनको हमने क्या कर दिया, स्मैश कर दिया, ताकि हम क्या कर सकें, फर्दर उसको सेग्रीगेट मतलब अलग अलग कर सकें। जैसे ओलिव पेस्ट हमने अलग कर दिया, ओलिव स्टोन्स को हमने अलग कर दिया, ठीक है। Smashing and separation is done in a third stage. हमने बोल दिया कि जो स्मैशिंग और सेपरेशन है, स्मैशिंग हो गया, सेपरेशन हो गया, अलग अलग हो गया, is done in a third stage, third stage में हो गया। इन द फॉलोइंग स्टेज मतलब अब कौन सी स्टेज में आ गए हम लोग, फोर्थ स्टेज में। इसको ये भी बोला जा सकता है इन द फोर्थ स्टेज, लेकिन नहीं, हम लोगों को क्या करना है, वोकेबलरी दिखानी है एग्जामिनर को, तो हम क्या बोलेंगे, in the following stage. In the following stage olive paste is stored in bag with the holes, कि जो बैग है उसके अंदर होल्स हैं, उसमें क्या करके हम लोगों ने ओलिव पेस्ट को स्टोर कर रखा है। अब देखो हमने यहाँ पे क्या करा, हमने ये करा ना कि उस एक पर्टिकुलर मशीन को, उस पर्टिकुलर स्टेज को भी डिस्क्राइब करने की कोशिश करी ताकि हम लोग क्या कर सकें, वर्ड लिमिट को बढ़ा सकें। अब मेरे को ये लिखने की क्या जरूरत थी कि भी बैग में होल्स हैं, भाई है तो है, सिंपल सी बात है, वो लिखना ना लिखना दिखता है ना, लेकिन लिखना पड़ता है भाई साहब। लिखना क्यों पड़ता है, क्योंकि हम लोगों को अपनी वर्ड लिमिट भी तो बढ़ानी है। 180 शब्द ऐसे ही थोड़ी ना तुम लोग लिख दोगे, हवा में थोड़ी ना लिखे जाएंगे। तो इस प्रकार से हमने क्या करना है, शब्दों का भी ध्यान रखना है, वर्ड लिमिट का भी ध्यान रखना है। हो गया। नेक्स्ट देख लो, द स्टेज आफ्टर है फॉलोइंग दिस, इसके दो तीन एग्जाम्पल हैं, ठीक है, ती-, दो एग्जाम्पल हैं, उनकी, उनकी हेल्प से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। इन द स्टेज आफ्टर मतलब उसके बाद, फॉलोइंग दिस मतलब इसके बाद। In the stage after rinsing, देखो इन द स्टेज आफ्टर किसके बाद, रिंसिंग के बाद। भाई रिंसिंग होने के बाद हमने क्या कर दिया, the mixture is sent into smashing machine. Smashing machine में हम लोगों ने उसको क्या कर दिया, मिक्सचर को भेज दिया गया। अब देखो ये टू हमने करा था प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कि भी टू क्या होता है, किसी काम को करने के लिए हम लोग लगाते हैं जहाँ पे पर्पस की बात हो रही है। अब मैंने स्मैशिंग मशीन में भेज तो दिया, लेकिन स्मैशिंग मशीन का काम क्या है, काम क्या है, उसका काम है to segregate into paste and stones, कि मैं इसको क्या करूंगा, पेस्ट एंड स्टोन्स में सेग्रीगेट मतलब अलग अलग कर दूंगा। हो गया ना, बड़ा सिंपल सी बात थी। सबसे पहले हमने करा in the stage after rinsing, rinsing के बाद भाई mixture is sent to smashing machine, smashing machine में भेज दिया गया, क्यों, to segregate into paste and stones. Simple, very very simple. आगे देखो, rinsing of olive is done in a second stage. Second stage में हमने क्या करा, ओलिव डन हो गया, उसको हमने खत्म कर दिया, हो गया वो काम हो गया। द फॉलोइंग, फॉलोइंग दिस, इसमें क्या हुआ, following this the mixture is sent into smashing machine. जो मिक्सचर है उसको स्मैशिंग मशीन में भेज दिया गया, सेम टू सेम टू क्या करने के लिए, to segregate into paste and stones, इसको सेग्रीगेट करने के लिए पेस्ट एंड स्टोन्स में, है ना। देखो बहुत सिंपल है यार, हम लोगों ने हर एक स्टेप में क्या करना है, दो तीन एलिमेंट को ध्यान में रखना है। पहला एलिमेंट ध्यान में रखना है कि प्रीवियस स्टेज में हम लोगों ने क्या करा, अगर उसको कनेक्ट करना है करो, नहीं करना तो ना भी करो, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी चीज हमने ध्यान रखनी है कि वो मशीन क्या है। उसके बाद हम लोगों ने ध्यान रखना है कि उसका पर्पस क्या है, हमने ध्यान रखना है कि उसका रिजल्ट क्या निकला। बस बात सिंपल सी है, ठीक है। हुआ जो हो गया, उसके बाद स्मैशिंग मशीन, काम क्या है ये, रिजल्ट क्या हुआ, पेस्ट एंड स्टोन्स।
Got it? So these are the things जो आप लोगों को ध्यान में रखनी होती हैं। चलो अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट। तो यहाँ पे हो गया in the following stage, in the after stage. अब मैं इसको ऐसा भी बोल सकता हूँ कि इन द फॉलोइंग स्लाइड, है ना, आने वाली स्लाइड में हम लोग क्या देखेंगे। मैं ये भी बोल सकता हूँ कि now we have done this following this, इसके आने के बाद in third slide, third slide में we are going to discuss about this vocabulary, कि हम लोग इस वोकेबलरी के बारे में डिस्कस करेंगे, सही है ना। सो लाइक यहाँ पे कोई देखो घबराने वाली बात नहीं है। क्या है कि आप लोगों ने अगर एक बार वीडियो देख ली तो मेरे ख्याल से चीज़ें याद भी नहीं रहेंगी। नोट्स बनाते रहो, वेरी मच इंपॉर्टेंट है। पर्सनल नोट्स हमेशा काम आते हैं, नोट्स मेकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नोट्स बनाने आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, देख लो। In a third stage, third stage में क्या हुआ, the mixture is sent into smashing machine. Smashing machine में हम लोगों ने मिक्सचर को भेज दिया to segregate it into paste and stones. Paste and stones में इसको बांट दें, बांटने के लिए, डिवाइड करने के लिए या अलग अलग करने के लिए। दिस इज फॉलोड बाय, ये किसके द्वारा फॉलो करा गया था, this is followed by rinsing of olive rinsing, ठीक है। इसको हमने किसके द्वारा फॉलो करा गया, रिंसिंग के द्वारा, जहां पे क्या हुई, रिंसिंग हुई, उसके बाद ये वाला स्टेप आया था, ठीक है ना। उसके बाद देखो, the olive store into bottle in a last step, this is followed by separation of olive paste into water and oil. Olive is stored into bottles, bottles में उसको क्या कर दिया गया, स्टोर कर दिया गया। In this is followed by, भाई ये स्टेप जो ये पहला स्टेप था ना, किसके द्वारा फॉलो करा गया था, ये इसके बाद आया था। तो हम लोग क्या बोलेंगे, this is followed by the separation of olive paste and water and oil, कि भाई उनको हमने क्या कर दिया, सेपरेट कर दिया इसमें और इस स्टेज में। सिंपल ये होता है दिस इज फॉलोड बाय। देखो क्या होता है ना, ये जो एक vocabulary this is followed by, ये आप लोगों के ना विवेक पे डिपेंड करती है कि आप लोग उसका इस्तेमाल किस हिसाब से करने वाले हो। फॉर एग्जाम्पल हम लोग ऐसा ही बोल सकते हैं कि भाई rinsing is done in a second stage, this is followed by, ठीक है, दिस इज फॉलोड बाय मतलब क्या है, इसके पीछे पीछे कौन रहा, this is followed by smashing of the, the smashing of the solution and separation of the same solution into olive paste and olive stones, ये भी हम लोग बोल सकते थे, ठीक है। अब देख लो नेक्स्ट अपने पास क्या आने वाला है। In the stage that follows mention previous stage and explain the next one. इसमें क्या होता है, in the stage that follows, सबसे पहले प्रीवियस स्टेज को क्या करो, मेंशन कर दो जो पहले वाली हुई है। उसके बाद क्या करो, जो पहली स्टेज आपने बताई थी उसको एक्सप्लेन कर दो, ठीक है। एग्जाम्पल के रूप में ध्यान से समझना, बहुत क्रिटिकल है ये दोनों के सेंटेंस, बहुत क्रिटिकल है, थोड़े नाजुक से हैं, ध्यान से समझना। In the stage that follows rinsing, एक स्टेज है जो रिंसिंग के बाद आती है, रिंसिंग है उसके बाद आती है। The mixture is sent into smashing machine to segregate, ठीक है, segregate into paste and stones, sorry for the sound यार।
ठीक है, sent into smashing machine to segregate into paste and stones, उनके लिए क्या होता है, हम लोग उसको यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया, इस रिंसिंग के बाद ये चीज़ें हुई हैं वन एंड टू, ठीक है। The stage that follows separation of mixture, यहाँ पे एक स्टेज है जो सेपरेशन ऑफ मिक्सचर को फॉलो करती है। कौन सी स्टेज है? ये वाली स्टेज है, उसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। Olive oil is stored in a bottle for a sales. Okay, देखो the stage that follows separation, separation के बाद जो स्टेज आती है उसमें ओलिव ऑयल को हम लोग किसमें क्या करेंगे, स्टोर करेंगे, ऑयल में और बॉटल्स में, सेल में, सेल के लिए जो भी कुछ होगा, ठीक है। ध्यान रखो, सबसे पहले क्या करो, the stage that follow separation, the stage that follow rinsing, एक स्टेप को हमने मेंशन करा, यहाँ पे रिंसिंग का मेंशन करा, यहाँ पे मिक्सचर का मेंशन करा। उसके बाद हमने क्या करा, एक दूसरी जो आ, क्या बोलते हैं उसको, नेक्स्ट जो स्टेप था उसको हमने डिटेल्ड एक्सप्लेन करा, ठीक है। So these are the two things, इनमें कुछ आप लोगों को डाउट नहीं होना चाहिए। This is followed by and in the following that follows, in the stage that follows, sorry. Take the screenshot, these two are very critical, ये बहुत ज़्यादा क्रिटिक होने वाली हैं। अगर आप लोगों को समझ में नहीं आए ये सेंटेंस, देखो मेरे, मैंने मेरे हिसाब से, मेरे ख्याल से समझ में आ जाने चाहिए। अगर नहीं आए तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताना। हम लोग जब मिसलेनियस करेंगे, ठीक है, इस process chart की, वहाँ पे आप एक दो सेंटेंस और भी डिस्कस कर लेंगे, या फिर जो समझ में नहीं आए सेंटेंस उनको हम लोग क्या करेंगे, बाइंड अप करने की कोशिश करेंगे, तो वहाँ पे डिस्कस हो जाएंगे, ये हम उनको रिवाइज कर लेंगे एक हिसाब से, ये बोल सकते हो। हो गया, चलो। So this is all for the today. आज के लिए सिर्फ इतना ही था, हमने तीन चार चीज़ें करी, इनको आप लोग ध्यान में रख लेना, ठीक है। और these are the very simple things, ठीक है। Do not try to get confused in it. The third video of our series. तो अगर आप लोगों को यहाँ तक आप लोगों ने वीडियोस देख ली हैं, अगर आप लोगों को ये चीज़ें पसंद आ रही हैं, तो please hit the subscribe button and share it as much as you can, because I seriously need it यार, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है। एंड नेक्स्ट है अभी, हाँ, जो चौथी वीडियो होने वाली है भाई साहब, वो थोड़े शायद दो या तीन दिन के बाद हम लोग अपलोड करेंगे। ये तो हमने एक दिन के गैप में कर लिया क्योंकि अभी थोड़ा सा काम था इसलिए बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। वो तीन या चार दिन के बाद हम लोग अपलोड करेंगे, दो वीडियोज़ और रहेगी, वो दोनों इकट्ठी करेंगे। तो इसी के साथ आप लोगों को मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।